So hello everyone guys, Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग गाइस? आई होप आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेके आ गई हूँ। आपके लिए कौन सी बड़ी तीन good news आने वाली हैं। ओके, सो ये आपकी कुछ मैनिफेस्टेशंस हो कर रखी होंगी पहले से ही, तो वो इस समय good news के रूप में आपकी लाइफ में आ रही हैं। मतलब आपके लिए वो इच्छा पू-, इच्छा पूरी हो रही है, ऑफकोर्स वो good news ही है आपके लिए, है ना। सो यस गाइस, दोनों पाइल्स आपके सामने है। फर्स्ट पाइल है केयरिंग कनेक्शन कार्ड, और अगर आपकी, अ, डेट नेम के इनिशियल्स इनमें से आते हैं गाइस तो आप फर्स्ट पाइल पिक कर लीजिए। Second pile guys, women holding a heart card है, और अगर आपकी जो नेम के इनिशियल्स हैं वो इनमें से आते हैं तो आप सेकंड पाइल पिक कर लीजिए। ओके, सो दोनों ही पाइल्स आपके सामने, आपकी इच्छा के मुताबिक आप पाइल चूज़ कर लो। ओके, सो रीडिंग स्टार्ट करने से पहले अगर आप न्यू हो चैनल पे, सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम्स शाम्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ओके, सो देख लेते हैं गाइस, स्टार्ट कर लेते हैं आप पाइल से रीडिंग को। सो फर्स्ट पाइल यहाँ पे गाइस आपके लिए है द केयरिंग कनेक्शन कार्ड, और अगर आपकी जो नाम का पहला अक्षर इनमें से आता है तो आपके लिए फर्स्ट पाइल थी, ठीक है। सो गाइस यहाँ पे क्या एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए, अ, कौन से बड़े good news आपको देखने को मिलने वाली हैं आने वाले समय में। Okay, so first pile guys, caring connection card जिनका भी है, मतलब आपने फर्स्ट पाइल को चूज़ किया है, तो यस कौन सी बड़ी तीन good news आपको देखने को मिलेंगी। सबसे पहली चीज़ तो गाइस, अ, आपके रिश्तों में बहुत ही ज़्यादा प्रेम आता हुआ दिख रहा है, प्यार बढ़ता हुआ दिख रहा है। ये आपकी विश हो सकती है कि मेरे को रिलेशनशिप इश्यूज रहते हैं और मुझे ये रिलेशनशिप इश्यूज नहीं चाहिए, तो ऑफ कोर्स वो इश्यूज यहाँ पे रिजॉ-, रिजॉल्व होते हुए दिख रहे हैं, सॉल्व हो रहे हैं। ओके, एंड ऑल्सो यहाँ पे ऐसा भी दिख रहा है अगर आप मैरिड हो या रिलेशनशिप में हो तो ऑफ कोर्स आपके रिश्ते में भी यहाँ पे अगर कड़बड़ाहट थी बहुत टाइम से, मतलब बहुत ज़्यादा बिटरनेस थी हो रखी थी, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा लव केयर अफेक्शन यहाँ पे दोनों को एक दूसरे के लिए देखने को मिल रही है। और ऑल्सो कहीं ना कहीं आप एक दूसरे को गिफ्ट्स भी दे सकते हो, सरप्राइजेस दे सकते हो। अगर बर्थडे है तो बर्थडे पार्टीज होते हुए दिख रही हैं, अगर कोई भी और फंक्शन है तो वहाँ पे आपको बहुत प्यार प्रेम अपने पार्टनर से मिलता हुआ दिख रहा है। ओके, चाहे आप गर्ल हो चाहे आप बॉय हो, ठीक है, तो चाहे मतलब कोई भी आप, अ, जेंडर वगैरह के अकॉर्डिंगली नहीं होती है रीडिंग, बट हाँ मैं गर्ल हूँ तो ऑफकोर्स मैं गर्ल के लिए ज़्यादा बोलती हूँ, तो आप खुद ही समझ जाया करो, ठीक है, जो भी आपके अपोजिट जेंडर है उनके साथ, ठीक है।
सो, यहाँ पे चाहे आप सेम सेक्स रिलेशनशिप में हो तो ऑफ कोर्स आपके लिए भी ये रीडिंग है ओके सो फोर्टीन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है also five number is important for you guys so यहाँ से गाइस देख लेते हैं आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं। uh, पहले मैं गाइस सबसे पहले इस डेक से यूज़ चूज़ कर मतलब सॉरी देखती हूँ ठीक है आपके लिए। सबसे पहले यहाँ से देख लेती हूँ। uh, कौन सी बड़ी तीन good news देखनी है? तो ऑफ कोर्स थ्री कार्ड्स ही हम पहले निकालेंगे ओके कौन सी बड़ी तीन good news आपको देखने को मिलने वाली हैं? सो, पहले तो गाइज मैं कार्ड निकाल लेती हूँ है ना? सो that आपको ज़्यादा टाइम ना लेना पड़े मेरे को टाइम ना लेना पड़े ज़्यादा। ओके सो कहीं ना कहीं पहली good news क्या है गाइस आप अपनी इंट्यूशन के ऊपर बहुत ज़्यादा वर्क कर रहे हो बहुत समय से और आपको था कि मेरी इंट्यूशन हाई हो जाए मेरे को पहले से ही पता चल जाए फ्यूचर में मेरी लाइफ में क्या होने वाला है। आप फ्यूचरिस्टिक बनते हुए दिख रहे हो मुझे ये भी दिख रहे हो कि एंड आपकी नॉलेज बहुत इंक्रीज़ हो रही है आप नॉलेज गेन करते हुए दिख रहे हो नॉलेजेबल बन रहे हो आप बहुत ज़्यादा okay and seven chakra archangel Uriel ये शो कर रहा है कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मतलब होता है ना आपके फर लग रहे हैं मतलब आप फ्लाई करते हुए दिख रहे हो आपकी लाइफ में ग्रोथ आते हुए दिख रही है ये आपकी विश हो सकती है ओके एंड कुछ लोगों की यहाँ पे पहली विश ये हो सकती है कि उनका क्राउन चक्रा ओपन हो जाए okay so crown chakra open होते ही वो यूनिवर्स के साथ अटैच हो जाएंगे। डेफिनेटली वैसे तो हर कोई अटैच होता है बट कई बार कुछ चीज़ों की वजह से हमारा क्राउन चक्रा बंद हो जाता है ओके सो उसको ओपन करने के लिए बहुत सारे एफर्ट्स लगाने पड़ते हैं ओके ऐसे ही नहीं ओपन होता। बस कुछ लोग होते हैं जिनका वो ओपन वैसे खुद ही हो जाता है उनको पता नहीं होता बट उनका ओपन हो जाता है। बट कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा जद्दोजहद करना पड़ता है then उनका क्राउन चक्रा ओपन होता है ओके सो यस सबसे ऊपर वाला चक्रा होता है आपके जो हेड है उसके ऊपर फ्लावर जो बना होता है उसको ही क्राउन चक्रा बोलते हैं ओके सेवन चक्रा इसको कहते हैं। सो फोर्टी वन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है also five number is also important for you so guys second wish क्या है आपकी जो पूरी होने वाली कौन सी good news आपकी लाइफ में दूसरी आने वाली है? Wow guys something destined will happen okay मतलब ऐसा लग रहा है कुछ ऐसी चीज़ होगी आपके साथ जो पहले से ही डेस्टिन्ड है। ये Marriage हो सकती है ये किसी डेस्टिन्ड पार्टनर से मिलना हो सकता है मतलब डेस्टिन्ड पार्टनर में सोलमेट ट्विन फ्लेम आपका कार्मिक सोलमेट कार्मिक मतलब सभी लोग आ जाते हैं इसमें ठीक है।
किसी से मिलना, कोई कर्म करना, आपने कोई बिजनेस ओपन करने का सोचा था वो आपने कर लिया ओपन, ठीक है। और आपने सोचा था मुझे जॉब चाहिए, वो आपकी good news आपको मिल गई। मतलब आपने कुछ मांगा यूनिवर्स से और वो आपको मिल गया, ठीक है। सो ये सब चीज़ें होते हुए मुझे दिख रही हैं। ऑल्सो यहाँ पे आपकी ज़िंदगी में आपको खुद मौका दिया जा रहा है। अगर आपको अपनी खुद की डेस्टिनी लिखनी है तो आपको ज़रूर यहाँ मौका दिया जा रहा है यूनिवर्स की तरफ से, डिवाइन की तरफ से इस टाइम। ओके, सो ये स्ट्रेटजी आपके लिए क्रिएट कर रखी है यूनिवर्स ने। ऑफ कोर्स आप अपने लिए, अ, डेस्टिनी क्रिएट कर सकते हो, मतलब अपने डेस्टिनी को खुद क्रिएट करने की आपके अंदर क्षमता आते हुए दिख रही है। और यस, आपको ये मौका भी दिया जाएगा। ओके, ये एक तरह से good news ही है आपके लिए कि आप अपने खुद की डेस्टिनी लिख सकते हो और आपको पता होगा क्या आपकी ज़िंदगी में आगे हो सकता है। ओके, सो या यूनिवर्स ने कुछ ऐसा लिखा हुआ है जो होने वाला है आपकी ज़िंदगी में। थर्ड good news जो मुझे यहाँ पे दिख रही है वो है वॉकिंग अवे। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं हमारी लाइफ में जो हमें, हमारे लिए अच्छी नहीं होती, बट हमें वो करनी होती है, हमें वो चाहिए होती है। तो यहाँ पे वॉक अवे की एनर्जीज है। कुछ चीज़ें या तो आपसे दूर चली जाएंगी या आप कुछ चीज़ों से, कुछ इंसानों से दूर जाते हुए दिख रहे हो, because यहाँ पे आपको मूव ऑन ही करना था इनसे, ठीक है। और मूव ऑन का रीज़न ये हो सकता है कि आपको, आपको मतलब कोई अच्छा नहीं समझा वहाँ पे, या आपको कुछ अच्छा नहीं लगा वहाँ पे, तो आप वहाँ से निकल रहे हो। यहाँ पे ये भी है वॉकिंग अवे की एनर्जी से कि आप कहीं ना कहीं अपनी ज़िंदगी में अपने कंफर्ट जोन को छोड़ के आगे बढ़ रहे हो, ऐसे भी इसका मीनिंग हो सकता है, ठीक है। मतलब आप अपनी लाइफ में एक सिचुएशन आपने ख़त्म की, उससे, उसके बाद आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हो। आपकी ज़िंदगी में आप वॉक अवे कर रहे हो बहुत सारी चीज़ों से, पास से वॉक अवे कर रहे हो। Okay, so 27 number is important for you, 9 number is important for you, 7, 2, okay, और 3, 21, 41, 5 एंड 2, 1, ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ओके, बॉटम ऑफ डेक यहाँ पे है आपके लिए the angel of balance card. I think overall जो एनर्जीज ये हैं, ये जो भी हो रहा है ये बैलेंस क्रिएट कर रहा है आपकी लाइफ में, आपकी एनर्जीज में बैलेंस क्रिएट कर रहा है। आपकी येन और यांग जो है उनको बैलेंस में लेके आने में बहुत हेल्प की जा रही है इनकी तरफ से। ओके, सो यहाँ पे आपके लिए एक और नंबर इंपॉर्टेंट होता है जो कि है 12 number, 48 number, 3 number. Okay, so yes, यहाँ से ही देख लेते हैं अब TAROT के थ्रू गाइज। ओके, कौन से good news आने वाली हैं गाइज आपकी ज़िंदगी में? 3 बड़ी good news. ओके, कुछ लोग शादी चाहते हैं, वो सेकंड विश आपकी ये जो है ना, जो good news आ रही है वो यही हो सकती है कि ऐसे कुछ कर्म होने वाले, कुछ कुछ लोग आपकी ज़िंदगी में आने वाले हैं जो कि रिलेशनशिप के थ्रू, Marriage के थ्रू या न्यू लोगों को आप मिलते हुए दिख रहे हो। कुछ लोग आपकी लाइफ में जाने वाले हैं, मैसेज आने वाले हैं। ओके, So guys seven of wands है। आप अपनी लाइफ में ना, आपके लिए good news ये भी आ रही है, आप अपनी लाइफ के लिए लड़ते हो दिख रहे हो, आप खुद के लिए लड़ रहे हो सभी से, ठीक है। आप क्या हो, आप कौन हो, क्यों हो, आपका खुद का भी कुछ टाइम है, खुद के लिए भी आप ज़िंदगी जीने आए हो यहाँ पे, दूसरों के लिए नहीं जीने आए हो हर टाइम। ओके, सो कुछ चीज़ें ऐसी होने वाली हैं जिसके, जिसमें आपके अगेंस्ट लोग होंगे, बट आपको यहाँ पे ये कहा जा रहा है आपके पास राइट है अपने खुद के टाइम और एनर्जीज पे, आपके पास राइट है कि आप अपने लिए लड़ पाओ, तो डेफिनेटली आप अपने लिए खड़े होते हुए दिख रहे हो मुझे। आप अपनी लाइफ में सब कुछ सही करने में आप मतलब ये ऐसा लग रहा है मुझे कि यस आप अपनी लाइफ में सब कुछ राइट करने के लिए आगे बढ़ रहे हो, अपने लिए लड़ रहे हो दूसरों से, ठीक है, अपने फैमिली वालों से हो सकता है या खुद से ही खुद की जंग यहाँ पे मुझे दिख रही है कि बहुत हार्ड वर्क करते हुए दिख रहे हो, बहुत सारे लोगों के ओपिनियन से लड़ रहे हो यहाँ पे, ओके आप। सो सेकेंड कौन सी ऐसी good news है जो आपकी तरफ आने वाली है? Wow, oh my god. So आप देखिए गाइस, यहाँ पे आप आपके लिए क्या है, मैं यहाँ पे यही बताऊंगी। स्ट्रेटजी कार्ड है ना, उसके ऊपर व्हील ऑफ फॉर्च्यून, ये strategy card wheel of fortune ही था, ओके। सो यस, आपका लक यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है, आप लकी बनते हुए दिख रहे हो, पहली चीज़। दूसरी चीज़, कुछ ऐसे कर्म होने वाले, ये कंफर्मेशन है आपके लिए कि यस कुछ ऐसा होने वाला है जो आपके लिए पहले से ही तय है, आप उसमें कुछ भी नहीं कर सकते, आप उसको चेंज भी नहीं कर सकते। लाइक कोई होता है ना, किसी की आ, कोई इंसान आपकी ज़िंदगी में आया और वो आपका ही होके रह गया, या कोई इंसान आया था बट वो निकल गया, ब्रेकअप हो गया या चले गए, वो इस दुनिया से ही चले गए, है ना, मतलब तो ऐसी कुछ चीज़ें यहाँ पे होने वाली हैं, आप उसको रोक नहीं सकते हो। आपकी शादी हो गई है, ठीक है, बच्चा हो रहा है आपका, वो डेस्टिन्ड है, तय है वो होना, ठीक है। जो लोग कंसीव नहीं कर पा रहे थे उनका कंसीव होना इसी टाइम तय है। तो ऑफ कोर्स बहुत सारे लोगों को न्यूज़ मिल सकती है कंसीव करने की, ओके। और आपका लक इंक्रीज हो रहा है, ये, ये टेंथ मंथ है और टेन नंबर ही यहाँ पे आया है, ओके। सो यस, टेन नंबर और सेवन नंबर भी आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। आपके लिए यूनिवर्स ने कुछ सोच रखा है और वो यहाँ पे आपके लिए good news आ रही है कि यस ये हो रहा है, और ये नेगेटिव न्यूज़ नहीं है, ये good news है, ओके। अच्छी चीज़ें होते हुए दिख रही हैं मुझे यहाँ पे, आ, मतलब कुछ ऐसा जो आपने सोचा नहीं और वो हो गया और वो बहुत अच्छा है आपके लिए। आपका लक उससे इंक्रीज हो रहा है, आपकी भाग्योदय यहाँ पे होता हुआ दिख रहा है, ओके, उससे। सो यस, ऐसा कुछ यहाँ पे मुझे दिख रहा है होता हुआ। सो, आपके लिए Taurus, Leo, Aquarius, Scorpio, Capricorn and Sagittarius, Cancer, ये साइंस आपके लिए सन, मून, राइजिंग और नॉर्थ नोड में इम्पोर्टेंट हो सकते हैं, ओके।
सीधे इतने अच्छे मतलब ना अटैच्ड कार्ड आए हैं स्ट्रेटजी के ऊपर स्ट्रेटजी, एट ऑफ सोर्ड्स के नीचे वॉकिंग है, मतलब यहाँ पे ऐसा लग रहा है किसी सिचुएशन में आप फंसे हुए थे, आपको था कि इससे मैं निकल जाऊँ, ये आपके लिए good news है। तो ऑफकोर्स आप उस सिचुएशन से निकल रहे हो। जहाँ पे भी आप फंसे हुए थे, स्ट्रक फील कर रहे थे, ठीक है, डेफिनेटली आप उन सब सिचुएशन से बाहर जा रहे हो, उन सब चीज़ों से आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हो, ओके। और ऑल्सो एट नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, एट्थ मंथ भी इम्पॉर्टेंट हो सकता है नेक्स्ट ईयर का या पास्ट का जो एट्थ मंथ वो इम्पॉर्टेंट रहा होगा, ओके। सो यस, यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको ये भी कहा जा रहा है, मैंने बोला ना आप अपने कंफर्ट जोन को छोड़िए। I think आप एक जगह पे बैठे हो और आपको वही काम करना है, या आप घर पे रहते हो तो ऑफकोर्स आपको घर का ही काम करना है। जस्ट I know बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग मॉम्स होती हैं, सिस्टर्स होते हैं जो आपकी मतलब आपकी वाइफ्स होती हैं, जो भी आप कहो दादी दा, मतलब ताई चाची जो भी है, जो फीमेल्स है ना वो बहुत स्ट्रांग होती हैं बिकॉज वो सभी को खाना देती हैं, खुद वो बाद में खाती हैं। मतलब होता है ना कि मैं यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा सोचती हूँ कि देखो हर कोई गर्ल जो बॉयज़ होते हैं वो कह देते हैं आप करते क्या हो, ठीक है, घर पे, तो ऑफ कोर्स वो करते क्या हैं गाइस ये उनको नहीं पता होता। तो इसलिए मैं बोल रही हूँ कि शायद कोई बॉय की आंखें खुल जाए कि भाई बहुत काम होते हैं घर पे, ओके। सो यस, थर्ड चीज़ ये good news आपके लिए आ रही है, आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकल रहे हो, ओके। आप बहुत ज़्यादा रिलैक्सिंग एनर्जीज में बैठे थे, बट हाँ आपको पता चला नहीं, फॉर एग्जांपल लाइक मैं एग्जांपल देती हूँ, आपको जॉब चाहिए, आप क्या कर रहे हो, घर पे स्टडी करे जा रहे हो, आप एग्ज़ाम फॉर्म ही नहीं फिल कर रहे हो एग्ज़ाम का, तो अब आप क्या कह सकते हो इसके लिए, स्टडी कर रहे हो बट फॉर्म फिल फिल अप नहीं किया और उससे क्या हुआ, आप एग्ज़ाम ही नहीं दे पाओगे, है ना। सो यस, आप कंफर्ट जोन ही नहीं छोड़ रहे हो, बस स्टडी किए जा रहे हो, वो आपका कंफर्ट जोन है और उसको आप छोड़ के बाहर नहीं निकल रहे हो जिससे आपको सक्सेस मिल पाए, है ना। तो यस, ये सब चीज़ें आपके लिए दिख रही हैं। आपको कहा जा रहा है मूव ऑन करो, स्टक एनर्जी से बाहर निकलो, ओके। बॉटम ऑफ डेक, आप बहुत ज़्यादा इमोशनल लविंग केयरिंग एनर्जीज में आते हुए दिख रहे हो गाइज, या फिर आपकी तरफ कोई पर्सन आ रहे हैं जो बहुत इमोशनल है, बहुत लविंग केयरिंग एंड पर्सनैलिटी है, बहुत प्यार करते हैं आपसे, और यस ये वही पर्सन होते हैं जिसके बारे में आप अभी सोच रहे हो, ठीक है। तो यस, आपकी ये good news है कि कोई पर्सन आपकी तरफ आ रहे हैं जो बहुत इमोशनल है, बहुत लविंग केयरिंग है। और सेकेंड जो चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रही है, मतलब चौथी पांचवी ये इच्छा हो सकती है किसी की कि भाई मुझे इंडिपेंडेंट बनना है, और वो इंडिपेंडेंट कैसे, खुद का बिजनेस खड़ा करके बनना है, ओके, खुद के पैरों पे खुद का बॉस बनना है। यहाँ पे ऐसी कुछ एनर्जीज मुझे दिख रही हैं। और यहाँ पे ना ऐसा भी दिख रहा है equal give and take, okay, equal give and take की एनर्जी है, कहीं ना कहीं आपको कहा जा रहा है इक्वल गिव एंड टेक करिए।
ऐसा भी दिख रहा है गाइस आपका बिजनेस बहुत ग्रो कर रहा है, जिसके थ्रू आप बहुत अच्छी अर्निंग करते हुए दिख रहे हो, ठीक है। बिल्कुल आपको स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। नाइन नंबर और eight number, ten number, one number, seven number आपके लिए इम्पोर्टेंट नंबर्स हो सकते हैं। ओके, गाइडेंस देख लेती हूँ गाइस आपके लिए क्या आ रही है यहाँ पे, क्या गाइडेंस है। जो भी ये तीन बड़ी गुड न्यूज़ आ रही हैं उसके रिगार्डिंग क्या गाइडेंस है आपके लिए, कौन सी आपको गाइडेंस की ज़रूरत है इस टाइम पे। ओके ओके गाइस, कुटुमी आए हैं। सबसे पहले तो आपको कहा जा रहा है अपनी विजडम के ऊपर फोकस करो। आप नॉलेजेबल बनना चाहते हो अगर, तो ऑफकोर्स नॉलेजेबल बनने की कोशिश करो, ठीक है। और यहाँ पे ना आपकी विजडम इंक्रीज हो रही है ऑफकोर्स। अगर आप पहले से नॉलेजेबल तो आपको ये इन्फॉर्मेशन सुनने की ज़रूरत ही नहीं है, ओके। बट हाँ, कुछ ना कुछ न्यू सीखने को मिल जाता है, है ना, कुछ ना कुछ नया आप सीख सकते हो इस चीज़ से। And you already know the answer you seek. आपको कहा जा रहा है आपको ऑलरेडी पता है आपके क्वेश्चंस का आंसर, बस आपको ट्रस्ट करने की ज़रूरत है उन सब चीज़ों के ऊपर। Trust what you know, okay. And यहाँ पे ओम मंत्रा चैंटिंग की भी एनर्जीज हैं। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोल दिया था बहुत नॉलेजेबल बन रहे हो, आपकी इंट्यूशन बहुत हाई हो रही है और यस वो होना होने वाला है क्योंकि यहाँ पे अगेन वो कंफर्मेशन हो चुकी है। सो सेकंड जो इच्छा गुड न्यूज़ है ना, इच्छा बोल रही हूँ गाइज, सेकंड जो गुड न्यूज़ है वो ये है कि अल्मोड़ा आपकी अवेकनिंग होते हुए दिख रही है, अवेकनिंग प्रेजेंस की एनर्जीज है आपके साथ, यूनिवर्स आपके साथ है। आपको कहा जा रहा है wear a cloak of protection and love, protection and love के ऊपर फोकस करो, ओके। आपको ये भी गाइड किया जा रहा है यहाँ पे और आपको ये मिलते भी दिख रही हैं। थर्ड गाइस कार्ड आया है मास्टर बुद्धा का, ओके। आप अवेयर होते हुए दिख रहे हो, आपको कहा भी जा रहा है इंक्रीज करो अपनी अवेयरनेस को। आपके ऐसे लोगों से कनेक्शंस क्रिएट होते हुए दिख रहे हो जो बहुत डीप डीप हैं spirituality में, ठीक है, डीपर एनर्जीज में हैं spirituality में, और डीप कनेक्शंस आप लोग क्रिएट करने वाले हो सभी के साथ, ओके, सभी सोल्स के साथ। और through trust your inner voice. So यहाँ पे भी ट्रस्ट योर इनर वॉइस है, यहाँ पे भी ट्रस्ट व्हाट यू नो। तो ऑफ कोर्स गाइस जो आपको लगता है ना ये होगा तो वो होगा ही होगा, तो आपकी आत्मा गलत नहीं बोल रही है गाइस, ओके। सो ट्रस्ट करिए what you know, okay. And यहाँ पे मदर मैरी आई हैं। डेफिनेटली गाइस आपकी लाइफ में पीस और लव आता हुआ दिख रहा है। आपको कहा जा रहा है let go of the need to be right. आपको ये कहा जा रहा है अपने आप को अगर सही ठहराते हो आप, उसको ठहराना ही छोड़ दो, चूज़ करो पीस को, शांति को चूज़ करो, कुछ सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। मदर हीलिंग आपके लिए पॉसिबल है इस टाइम पे, ओके।
सो यस, ये एनर्जीज हैं गाइज आपके लिए। बाकी अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो डेफिनेटली आप लाइक करके जाना ज़रूर चैनल को, रीडिंग को, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना। एंड पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम्स टाइम्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। एंड क्रिस्टल्स भी आप वहीं पे मैसेज करके मुझे बाय कर सकते हो। ओके, सो अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless you everyone, take care, bye guys. So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe, कैसे हो आप सभी लोग गाइस? सेकंड पाल गाइस, जिनके भी नेम के इनिशियल्स इनमें से हैं, means A I L P C K R D N V G T X, तो आपके लिए सेकंड पाल थी। ओके, सो देख लेते हैं कौन से good news आपकी लाइफ में आने वाली हैं। ओके, सो तीन बड़ी good news आज हम देखने वाले हैं। ओके, चाहे वो पाँच छः आ जाएं, बट हाँ मैं तीन ही सोचूंगी कि आपके लिए देखूं। ओके, सो यहाँ पे जो मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब वो होकर ही रहेंगी वैसी good news. ओके, सो यहाँ पे सेकंड पाइल आपके लिए women holding a heart card है। सबसे पहले तो यहाँ पे good news जो आ रही है वो ये है कि आप अपना हार्ट चक्रा सबके लिए ओपन करने जा रहे हो अगेन। ओके, मीन्स पहले आप ओपन, मतलब आपका ओपन ही था हार्ट चक्रा, बट होता है ना कि यस किसी ने हर्ट कर दिया, बहुत सारे लोगों ने हर्ट कर दिया आपको, सो उस वजह से हर्ट से बचने के लिए आप अपनी लाइफ में अपने हार्ट चक्र को या हर्ट किया है तो उसको जोड़ने में आपको टाइम लग रहा है, उसको हील करने में आपको टाइम लगा था, और उसके बाद आपने अपने आप को बाउंड्री सेट कर ली थी कि अब कोई नहीं आ सकता मेरी ज़िंदगी में, अब कोई हर्ट नहीं कर सकता मुझे इस लाइफ टाइम में। ओके, सो यस, उसके बाद आपने अपने आप को हील किया एंड अब आप फिर से अपना हार्ट चक्र ओपन अप करते हुए दिख रहे हो कि हर किसी का प्यार लेना है और सबको देना भी है। So women holding a heart card यही शो कर रहा है। फोर्टी फोर नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। Also eight number is also important for you. Okay, so या फिर डबल फोर या ट्रिपल फोर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। सो आप आ, अगर आपको पता है एंजल नंबर होता है ट्रिपल फोर तो डन, आप चेकआउट कर लेना गूगल पे। वैसे इसका मीनिंग जो है वो यही है कि एंजल्स आपको फुली प्रोटेक्ट करते हुए दिख रहे हैं आने वाले समय में। एंजल्स आपकी बहुत हेल्प करने वाले हैं आपकी इच्छाओं को पूरी करने में। ओके, सो यस, कौन सी बड़ी थ्री good news आपको देखने को मिलने वाली हैं वो देख लेते हैं अभी हम। ओके, सबसे पहली जो good news है वो सी दिस, मैंने आपको क्या बोला, आप अपने हार्ट चक्र को हील कर रहे हो और उसको ओपन अप कर रहे हो। सी दिस, अगर किसी को नहीं पता है फोर्थ चक्रा कौन सा होता है तो वो अपना हार्ट चक्रा होता है। आर्कएंजल रफियाल उसको हील करने में हेल्प करते हैं, उसको रूल करते हैं, ठीक है।
मैं गाइज ऐसे ही नहीं कुछ बोलती हूँ, ठीक है। जो यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे जो एनर्जीज आई वो यहाँ पे क्यों आ चुकी हैं, अगेन वैसा ही कार्ड क्यों निकल कर आया, यहाँ मनी आ सकती थी या कुछ और आ सकता था, बिकॉज ये इंपॉर्टेंट एनर्जीज हैं और ये होने वाला है आपकी ज़िंदगी में। ओके, सो यस, जिनकी भी लाइफ में उनका हार्ट चक्रा हील नहीं है, ओपन अप नहीं है, अब उनका हार्ट चक्रा ओपन अप होता हुआ दिख रहा है। अगर किसी से आप बातचीत करना चाहते हो, उनसे आप बातचीत करते हो दिख रहे हो आने वाले समय में। ओके, सो ये सब चीज़ें आपकी लाइफ में होने वाली हैं। 38 number is also important for you, 9 number is important for you, 11 number is important for you. Okay, और ये डेट्स इंपॉर्टेंट हो सकती हैं आने वाले समय में जहां आपकी इच्छा पूरी हो। और यहाँ पे ना आप बहुत निर्मल बनते हुए दिख रहे हो, बहुत कोमल हार्टेड, मतलब जिसको हम कहते हैं ना सॉफ्ट हार्टेड पर्सन। ओके, बहुत कंपैशनेट एनर्जीज शो करने वाले हो आप, बहुत kind energies, kind hearted person बनते हुए दिख रहे हो आप लोगों के। सो यस, ये एनर्जीज आपके लिए यहाँ पे दिख रही हैं। और यहाँ से देख लेते हैं क्या एनर्जीज हैं आपके लिए। सेकंड क्या good news है। ओके, सो अगर आप चाहते हो आपके पार्टनर आपके बारे में सोचते रहे, ओवर थिंकिंग करते रहें, तो डेफिनेटली गाइज वो पर्सन आपके लिए ओवर थिंकिंग करते रहेंगे। ओके, और वो पर्सन यहाँ पे आपके पार्टनर, यहाँ आप अगर मैरिड हो तो डेफिनेटली वही प-, आपके ही पार्टनर हैं, या कोई तो यहाँ पे मेल फिगर है जो आपके बारे में बहुत ओवर थिंकिंग करने वाले हैं। ओके, ओवर थिंकिंग करते हुए दिख रहे हैं आने वाले समय में। सो यस, ये पर्सन बहुत ज़्यादा, अ, केयरिंग पर्सन हो सकते हैं। इनको, इस पर्सन को ब्रांडेड क्लॉथ्स पहनना पसंद है, मतलब छोटे मोटे कपड़े नहीं पहन, मतलब अच्छे, मतलब अच्छे ब्रांड से, चाहे कम कपड़े हों इनके पास बट ब्रांडेड होंगे सब। ओके, और यस, ये पर्सन बहुत ओवर थिंकर हैं और आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं। अगर आप सिंगल हो डेफिनेटली ये कोई मेल फिगर है और आपके बारे में सोच रहे हो। अगर आप बॉय हो तो डेफिनेटली आपके लिए कोई गर्ल फिगर हो सकती है ये। ओके, सो अपना ऑपोजिट सेक्स के बारे में सोच लिया करो। ओके, खुद ब खुद क्या आपका कोई मेल फिगर ही हो जो आपके बारे में सोच रहे हैं, मेल हो। अगर आप, अगर कोई आप फीमेल हो तो ये फीमेल फिगर ही हो जो मैस्कुलाइन एनर्जीज में बैठी हुई है। ओके, सो ऐसे ही कुछ यहाँ पे चीज़ें मुझे दिख रही हैं जो कि, अ, आपके लिए होते हुए दिख रहे हैं। आपके लिए ये good news आ सकती है। मतलब आप सो, आप चाहते थे ये पर्सन आपके बारे में सोचो और यस वो पर्सन आपके बारे में ही सोच रहे हैं। ओके, एंड यस, ये भी दिख रहा है मुझे कि आपकी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं लव आता हुआ दिख रहा है। अगर आप सिंगल हो, रोमांस आता हुआ दिख रहा है आपकी ज़िंदगी में। और कहीं ना कहीं कुछ ऐसी good news आप चाहते हो अपनी ज़िंदगी में जो आपकी लाइफ में आप, मतलब ऐसा हो सकता है कि आपने उनके बारे में सोचा, आपने उनको मैनिफेस्ट किया कि ये होना चाहिए और उसकी आपको झलक दिख रही है, स्टार्ट हो रही है वो विशेज़ आपकी फुलफिल होना। सो ऐसा भी हो सकता है। ओके, कुछ ऐसी भी चीज़ें हो सकती है, कुछ मेन एनर्जीज कि आपको यही चीज़ें चाहिए अपनी ज़िंदगी में, ये good news भी आपको देखने को मिलने वाली है।
कि यस वही चीज़ें आपको मिल रही हैं जो आपने अंदर से चाही थी। फॉर एग्जांपल आपने अपने पार्टनर में चाहा कि मुझे ऐसा ही उनका एटीट्यूड चाहिए, ऐसा ही उनका बिहेवियर चाहिए, ऐसे वो इंसान हूँ, इतना पैसा हो, मतलब हर हर एक चीज़ आपने सोच रखी थी अपनी लाइफ में, अपने माइंड में। तो यस वही वही चीज़ें आपको देखने को मिलने वाली हैं आप आगे आने वाले समय में। ओके, कोई ऐसे पर्सन भगवान आपकी तरफ भेजते हुए दिख रहे हैं। सो थर्ड जो good news है गाइस वो है सिक्स चक्रा आर्केंजल मेटाट्रॉन। सो ऐसा लग रहा है आपके लिए दो आर्केंजल्स आ चुके हैं, एक तो फोर्थ चक्रा, एक सिक्स चक्रा है, ठीक है। सो तीसरी good news आपकी ये पूरी होने वाली है कि आपकी इंट्यूशन बहुत हाई हो जाएगी, आप आपको फ्यूचर की चीज़ें बहुत पता चलने लग जाएंगी, ठीक है। आपका थर्ड आई चक्रा ओपन हो रहा है जो कि भगवान शिव का चक्रा था। I think आप महादेव के भक्त हो सकते हो बहुत ज़्यादा, तो यहाँ आपको अगर नहीं मानते हो तो मानना स्टार्ट करो। आपकी सभी good news जो है ना, मतलब सभी इच्छाएं वो पूरी करने में बहुत हेल्प करेंगे। मतलब वही एक तरह से परम पिता परमात्मा है सभी के, है ना। तो ऑफकोर्स उन्होंने ही क्रिएट किया है सब कुछ, तो वही डिस्ट्रॉय करने की भी ताकत रखते हैं। तो यहाँ पे उनका अगर थर्ड आई चक्र ओपन था तो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि आप उनके भक्त हो तो उनकी कृपा है आपके ऊपर। आपकी थर्ड आई चक्रा यहाँ पे ओपन हो रही है, आपकी इंट्यूशन बहुत हाई हो रही है, आप फ्यूचरिस्टिक बनते हुए दिख रहे हो, एस्ट्रोलॉजी ये सब चीज़ों में आपका फोकस बहुत ज़्यादा जाने वाला है आने वाले समय में। ओके, सो यस ये चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही हैं। Ten number, forty six number, eleven number, four number, forty number, thirty eight number, two number और सिक्स नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ऑल्सो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट कार्ड की एनर्जीज आई हैं बॉटम ऑफ डेक, तो I think ये जो चीज़ें हो रही हैं ये आपके लिए होना तय था, मतलब पहले से ही, आप चाहे सोचो ना सोचो, बट ये होना ही होना था, क्योंकि यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट की एनर्जीज हैं। आप पहले से ही ये चीज़ों के लिए कॉन्ट्रैक्ट करके आए थे यूनिवर्स से कि यस ये चीज़ें मैं करूँगा या करूँगी या ये चीज़ें मेरे साथ होंगी फ्यूचर में, ओके, इस टाइम में। तो यस वो सब चीज़ें होते हुए दिख रही हैं। सो गाइस क्योंकि ना मैंने फर्स्ट पाइल में भी देखा तो, तो उनकी एक विश तो ऐसी ही थी कि उनकी डिस्टेंट चीज़ मिलने वाली है। आपके वाले में भी कुछ ऐसी ही एनर्जीज आ रही हैं, तो ओके कुछ ऐसा जो डिस्टेंट है और वो होना ही होना है। ओके, जो भी लोग लीगल केसेस में जीतना चाहते थे, आपको कहा जा रहा है अपने इंट्यूशन का यूज़ करो। आपके इंट्यूशन आपको इस सिचुएशन में क्या बोलते हैं, अपने हार्ट चक्र ओपन करो एंड then आप उसको विन कर लोगे, ठीक है। लूज नहीं होगा वो केस, आपके हाथों से नहीं जाएगा, आप उस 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 केस को जीतते हुए आप यहाँ पे मुझे दिख रहे हो। ओके, ये good news हो सकते हैं आपके लिए। सो, और क्या good news है? ओके ओके हार्ट चक्र आपका इसलिए ओपन हो रहा है कि कोई ना कोई टावर मोमेंट आपकी लाइफ में आ रही है। आप हील करो अपने हार्ट चक्र को because कोई टावर मोमेंट आपकी ज़िंदगी में आई है पास्ट में और यहाँ पे आपका हीलिंग प्रोसेस चल रहा है। ओके सो मैं यहाँ पे ये भी आपको बोलूँगी कि आप कहीं ना कहीं एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हो तो आपका रोने का मन करेगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपका घर है, है ना, आप वहाँ से हॉस्टल जा रहे हो, आप, आपको स्टडी करनी है आगे कि आप हॉस्टल जा रहे हो तो आप क्या कर रहे हो, यहाँ पे आप घर छोड़ के जा रहे हो तो आपको रोना आएगा वहाँ पे, है ना। ऑफ कोर्स वहाँ पे आपका हार्ट चक्रा हील होगा, आपका हार्ट चक्रा ओपन होगा और ये टावर मोमेंट, ये क्लिनजिंग कर रहा है आपके हार्ट चक्रा की, आपकी बहुत हेल्प करेगा ये। ओके सो ऐसी चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही हैं। और क्या एनर्जीज आ रही हैं गाइज आपके लिए? जो भी लोग फ़ॉरेन जाने का ट्राई कर रहे हैं, फ़ॉरेन जाने के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट्स डाल रहे हैं गाइस, उनके लिए मैं देख पा रही हूँ कि यस आपके लिए यहाँ पे बहुत सारे, मतलब कहीं ना कहीं किसी का वीज़ा यहाँ पे अप्रूवल नहीं हो रहा था, वीज़ा यहाँ पे नहीं मिल पा रहा था, ओके, तो वो मिल जाएगा। ये good news आपके लिए हो सकती है। और जो भी लोग चाहते थे लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करना या फॉरेन ट्रैवल करना, बस घूमने जाना है, ओके, एज अ लाइक मतलब वैसे ही जाना है, ओके, टेम्प्रेरी तौर पे ही जाना है, तो यस वो पॉसिबल होता हुआ दिख रहा है, आपका वीज़ा अप्रूवल हो रहा है और यस आप जाते हुए दिख रहे हो ओके मुझे। और ये good news है ऑफ कोर्स। कई बार होता है ना कि कुछ लोग तो जा ही नहीं पाते अपनी लाइफ में, और जिसने अगर मांगा यूनिवर्स से और वो चला गया। मैं तो गाइज मेरा ड्रीम प्लेस है पेरिस और France, okay, I don't know क्यों मैं आपको बता रही हूँ, बट हाँ आपका कहाँ है ड्रीम प्लेस ज़रूर मुझे बताना, ओके। सो यस यहाँ पे ये चीज़ें मुझे दिख रही हैं, okay, Taurus, Scorpio, Leo, Sagittarius, Capricorn, Aquarius और ऑल्सो ये एनर्जीज आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, ओके। सो यहाँ से ऑल्सो आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं? थर्ड कौन सी आपकी इच्छा पूरी होने वाली, ओके। सो आप अपनी पावर में आना चाहते हो, आप एक पैशनेट एनर्जीज में आना चाहते हो, बहुत पावरफुल बनना चाहते हो आप, ठीक है। किंग की एनर्जीज आई हैं, डेफिनेटली आप एक पावरफुल पर्सनैलिटी हो पहले से ही और आगे भी बनना चाहते हो, आप एक किंग बनना चाहते हो। अगर आप गर्ल भी हो तो आप एक मैस्कुलाइन एनर्जीज में आना चाहते हो और यस अपनी, अपने ऊपर वर्क करना चाहते हो, ठीक है। आपके खिलाफ बहुत सारे लोग खड़े होंगे उस सिचुएशन में, बट आप वहाँ पे विनर घोषित किए जाओगे, ओके। आप वहाँ पे विनर, विनर बनोगे। आप फिर मतलब होता है ना, कोई कई लोग जलसी होते हैं आपके खुद के अपने या कोई फ्रेंड्स होते हैं, जलस होना स्टार्ट हो जाता है, बट वहाँ पे आपको कहा जा रहा है it's okay, उनको जलस होने दो, और जलस होंगे क्योंकि आपके लिए बहुत कुछ आगे लिखा है, ठीक है, उनको होने दो जलस, ओके। तो वो इसी काबिल है, आप अपनी लाइफ में आगे ग्रो करो और अपनी लाइफ में आगे बढ़ो, ठीक है।
और जो बॉटम ऑफ डेक आया है ये है आपके लिए good news कि आपकी लाइफ में बहुत सारी फाइनेंशियल अबंडेंस आने वाली आने वाले समय में। कोई अर्थ साइन के पर्सन आपकी तरफ आ सकते हैं, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न राशि उनकी हो सकते हैं। एंड ऑल्सो मुझे ये भी दिख रहा है कि कोई अर्थ साइन के पर्सन आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। अगर आप अर्थ साइन के हो, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न आपका मून, सन, राइजिंग और नॉर्थ नोड में आता है, तो आपके लिए यही एनर्जीज है कि आप बहुत फाइनेंशियली अबंडेंट बनने वाले हो। ये आपके लिए good news है। बहुत ज़्यादा रिच बनते हुए दिख रहे हो आप, ठीक है। रिच एनर्जीज आपके अंदर आते हुए दिख रही हैं एंड सेल्फ इंडिपेंडेंट आप दिख रहे हो। और यस, आपके लिए गाइस बहुत पैशनेट एनर्जीज, न्यू अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं गाइस आपकी ज़िंदगी में, तो आप उनको आ, मुझे यहाँ पे ग्रैब करते हुए दिख रहे हो, ठीक है। और of course it's on you, आपको ग्रैब करनी है या नहीं वो अपॉर्चुनिटीज़, बट हाँ यहाँ पे आपकी तरफ अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, ओके। और मैं यहाँ पे ये भी देख पा रही हूँ आपका बिजनेस बहुत ग्रो कर रहा है, बहुत सारे क्लाइंट्स आपकी तरफ लॉन्ग डिस्टेंस से आते हुए दिख रहे हो। अनएक्सपेक्टेडली आपका एकदम से बिजनेस ग्रो करेगा, ऊपर जाएगा, ओके। एंड मैं यहाँ पे यही कहूँगी गाइस, जिन्होंने भी रीडिंग ली है personal, thank you so much guys and thank you so much. आपने कल रीडिंग के लिए बिल्कुल नहीं बोला मुझे, क्योंकि मेरा फास्ट था कल, है ना। तो of course thank you, thank you, thank you everyone and thank you to universe जिन्होंने हेल्प की है सभी की फास्टिंग करने में। एंड ऑल्सो मैं यहाँ पे यही कहूँगी कि सभी की मनोकामनाएं पूरी हों, है ना, जो भी उन्होंने मांगा है। ऑल्सो गाइज मैं आपको ये भी बोलूँगी, जिन्होंने भी पर्सनल रीडिंग लेनी है, क्रिस्टल बाय करना है, तो वो आप इंस्टाग्राम पे मुझे डीएम कर लेना। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। क्रिस्टल्स बाय करने के लिए भी आपको मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करना है और ऑल्सो रीडिंग के लिए भी, ओके। और अगर आप इंस्टाग्राम पे हो ही नहीं तो comment section is here, okay. तो ऑफकोर्स आप वहाँ पे भी मुझे बोल सकते हो। सो, यहाँ से आपके लिए कौन सी गाइडेंस आना चाहती है, ओके। ओ माय गॉड, वाओ, मैंने अबंडेंस बोला ना, तो यहाँ पे भगवान गणेश कह रहे मैं क्यों ना आऊँ इस रीडिंग में, मैं तो आऊँगा, मैं तो अबंडेंस लेके आ रहा हूँ आपकी लाइफ में। तो यस, इनफिनाइट अबंडेंस आपकी ज़िंदगी में आने वाली है। ये ती आपके लिए good news है, ओके। ऑब्स्टिकल्स आपकी लाइफ से रिमूव की जा रही हैं आने वाले समय में। और यस, स्पिरिचुअल सपोर्ट एंड जो कनेक्शंस है ना वो इंक्रीज हो रहे हैं, ऐसे लोगों से आपको मिलवाया जाएगा, वो बहुत स्पिरिचुअल है, ओके। और भगवान गणेश की आराधना करिए, आपके लिए बहुत अच्छे एनर्जीज आएंगे, आपको अच्छा फील होगा, ओके। सो ये सेकेंड जो मैसेज आपके लिए गाइडेंस के रूप में आया वो है lady Venus. So of course truth आपके सामने आता हुआ दिख रहा है, सच चीज़ों का आपके सामने आता हुआ दिख रहा है, बहुत सारे डाउनलोड्स एंड अंडरस्टैंडिंग्स यहाँ पे आपके सामने आ सकती हैं। Deep insights are coming from heaven and the astral realm. So deep insights आपकी लाइफ में आते हुए दिख रहे हैं और एस्ट्रल रियलम की तरफ से, ओके, और हेवन की तरफ से। सो यहाँ पे वाइट ईगल की एनर्जीज हैं, तो डेफिनेटली एंसेस्ट्रल स्पिरिट की एनर्जीज हैं यहाँ पे। Okay, connect to your lineage, आपको अपनी लीनेज के साथ कनेक्ट करने के लिए कहा जा रहा है। आई थिंक जो टाबू मूवमेंट आई है यहाँ पे यही एक रीज़न है कि आप अपने लीनेज के साथ कनेक्ट नहीं कर रहे हो, और ऑफ कोर्स अपने एंसेस्ट्रल स्पिरिट्स के साथ कनेक्ट करने की कोशिश करिए, वो गाइड कर, करेंगे आपको ज़रूर। और आप ऑल्सो कोई ना कोई एक चीज़ होने वाले है जिसकी वजह से आपका घर में जो पैटर्न चला आ रहा था, जो वाउंड्स थे आपके घर पे, फैमिली में, मतलब पास्ट में भी, तो वो यहाँ पे इस टाइम हील हो जाएंगे। ओके, सो आप एक हीलर बनोगे, ठीक है, अपने फैमिली के लिए। हॉरस आए हैं, कॉस्मिक गेटवे आपके लिए एनर्जीज आई हैं। सो यस, आपके थॉट्स बहुत मैग्नेटिक एंड पावरफुल बनते हुए दिख रहे हैं, तभी मैंने बोला ना आपका थर्ड आई चक्र ओपन हो रहा है। जो सोचोगे वो हो जाएगा। आप प्योर हार्टेड पर्सन हो डेफिनेटली, जो बोलोगे जो सोचोगे वो हो जाएगा। ओके, सो अच्छा अच्छा सोचो, पॉजिटिव सोचो एंड मेरे मिरेकल्स आपकी लाइफ में आ रहे हैं। Miraculous changes are occurring for you. Okay, so anyways guys, like this reading, subscribe to this channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम्स टाइम्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। ओके, सो अभी के लिए इतना ही। Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless everyone, bye guys.